हेलो एबरीबन वेलकम बैक टोबर चैनल जीटी फिल्म तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मोस्ट टैलेंटिड एक्टर एंड डारेक्टर एंड सिंगर सेकर सुमन की लाइफ स्टाइल एंड बायोगराफी के बारे में और जानेंगे इन से जुड़ी कुछ एती बातों को जिनको साइद आप नहीं जानते हों तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखना अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना अगर आप सेकर सुमन के फैन हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना इनका रियल नेम है सेकर सुमन और नेकनेम है सेकर प्रोपेशन से एक्टर, एंकर, पूरूशर, डारेक्टर एंड सिंगर हैं इनका जनम 7 दिसंबर 1962 को कदम कुवा पटना बिहार इंडिया में हुआ था और 2022 के साफ से आज इनकी एज 60 एर हो चुकी है अब इनकी फिजिकल स्टेटस के बारे में देख लेते हैं तो इनकी हाइट लगवक 5 फूट एन 8 इंचिज इनका एकलर ब्लैक और हेकलर ब्लैक है और ये नेशनल टीशे इंडियन हैं और रिलीजन से हिंदू हैं अब इनकी एजुकेशन के बारे में देख लेते हैं तो इनोंने अपने स्कुल की पढ़ाई सेंड सावियर पटना बिहार से की और अपने अगले स्कुल की पढ़ाई इनोंने बिकास बिद्याले रांची से की और साथ ही अपने कॉलिज की पढ़ाई इनोंने रमजस कॉलिज इन देली से की एजूकेशन क्वालिफेकेशन में इन्होंने ग्रैजूएशन की हुई है हिस्ट्री में अब इनके केरियर के बारे में देख लेते हैं तो सेकर ने अपने केरियर की शुरुवात मूवी उस सबसे की थी जो 1984 में आई है जिसमें इनके अपोजिट हैं रेखा और इनोंने लगबक 35 से जादा मूवियों में काम किया है जिन मेंसे कुछ नाम हैं मानव हत्या, नचे मयूरी, संसार, अनुवव, तृदेव, पती परमिश्वर, एन रनभूमी तो हमको कॉमेंट करके बताना कि इनकी कौन सी मूविय आपको बहुत पसंद है और इसके साथ साथ इनोंने टेलिविजन में भी काम किया है इनका फर्स्ट टेलिविजन सो है बात जनाव जो 1984 में आया है जिसमें इनके साथ है किरन जुनेजा और इनोंने कापी साथ टेलिविजन सोज में काम किया है इन सोजों के नाम है देख भाई देख, रिपोर्टर, कभी अंदर कभी बहार, कभी इधर कभी उधर चोटे बाबू, अंदाज, अमर प्रेम, मूबसन सेकर रिपम मू प्रेम également प्रेम अंदर कावश और इसके साथ इनोंने होस्ट भी किया है इनोंने फिस्स टाइम as a host डेबू किया है दृ ग्रेट ईंडियन comedy सो को जच करते है, इनोंने फिस्स साथ टाइम as a judge डेबू किया था the ग्रेट इंडियन लेफ्टर चालेंज से जिसमें इनके साथ थे नवजो सिंग सिद्दू और हाला कि इनोंने तीन सीजन में ही काम किया था बाद में इनोंने उस शो को छोड़ दिया था और उसके बाद इनोंने काफी कॉमेडी सोज में जैजा सिंगर डेब्यू किया था इनोंने एलबम कुछ खाव ऐसे और इनोंने हाटलेस मूवी को डालेक्ट किया है और ये एक्टर के साथ साथ एक भेतरीन पॉलिटीशन भी रह चुकी थे पहले सुमद ने लोकसवा एलेक्शन मई 2009 में पैटना साहिब की कॉंगरिस की टिकेट के लिए चुनाव लड़ा था और ये हार गए थे बीजेपी के सत्रुधन सिना से अब इनके अबॉर्ड के बारे में देख लेते हैं तो इनको ITA World Best Actor Award में मिला है साथ इसाथ इनको इंडियन टेली अबॉर्ड भी मिला है अब इनकी फैमिली से मिल लेते हैं तो इनके फादर का नाम पानी भूसन पिरसाद है जो प्रॉपेशन से एक एक्टर है इनकी मज़र का नाम उसा पिरसाद है और इनकी तीन सिस्टर भी है और इनकी बाइफ का नाम अलका कपूर है जिनसे इनकी मैरिज चार मई 1983 को हुई थी इनके बेटे का नाम अधियान सुमन है जो प्रॉपेशन से एक्टर है और इनके सेकंड बेटे का नाम था लेट आयू सुमन जिनकी 11 साल की उमर में डैथ होगी थी अब इनकी होबी के बारे में देख लेते हैं तो इनको पावर योगा एक्साइज एंड सिंगिंग करना कापी पसंद है अब इनके फेवरेट फूड है तो इनके फेवरेट फूड है मस्रूम और पीजा फेवरेट एक्टर है अमिता बच्चन है दिलिप कुमार फेवरेट डेस्टनेशन है यूनाइटेट किम्डम आब इनके हाउस के बारे में देख लेते हैं कि ये रहते कहां पर है तो ये अपनी फेवरेट के साथ अंदेरी बैस्ट मुंबई में रहते हैं आब इनके कार कलेक्शन देख लेते हैं तो इनके पास फर्स्ट कार है BMW 7 सीरीज एंड सेकंड कार है रेनोंड की डस्टर आब इनकी इंकम अन सेले के बारे में देख लेते हैं तो ये लगबग 20 लाक रुपे पर एपिसोड चार्ज करते हैं साथी साथ इनकी नेटवर्ट देख लेते हैं तो इनकी टोटल नेटवर्ट लगबग 30 करोड रुपे है तो ये ती सेकर सुमन की लाइफ स्टाइल वीडियो आई होप आपको बीडियो पसंद आई होगी अगर बीडियो पसंद आई हो तो बीडियो को दिल चे लाइक कर देना साथी साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन दबाना थैंक्स फॉर वाचेंग